हाँ, मेरी गाड़ी लड़ गई, अभी देख सकते हैं ये फ्लेक्स फोर्ड है, इसने पीछे से राइट साइड में मेरे मार दिया। ये रही अपनी धन्नो रानी, कुछ खास तो नहीं लेकिन थोड़ा मोड़ा डैमेज और थोड़ा सा कलर वगैरह हो गया है, देख सकते हैं। यही आप सबको शायद दिख रहा होगा, रोड पे काफ़ी आवाज़ है, इसके लिए पता नहीं सुनाई देगा कि नहीं, लेकिन ये थोड़ा सा डैमेज हो गया है। तो नजम वाले तो आ गए हैं, अभी देखते हैं क्या होता है। लाइसेंस लिया, उसके बाद में गाड़ी का इंश्योरेंस, यही सब अभी तो हो रहा है। सिग्नेचर उग्नेचर लिया, देखते हैं क्या होता है। और अभी मैं तकासुसी रोड पे हूँ। ये रहा फ्लेक्स अपनी Accident करने वाली गाड़ी फोर्ड है और इसमें चलाने वाला शायद मसरी है। तो अभी देखते हैं आगे क्या होता है। दो घंटा इंतज़ार कराया, इंतज़ार कर कर के यार हैं प्यास लग गया, गर्मी धूप कितना ज़्यादा है देख सकते हैं। और अभी तो थोड़ा बैठा हूँ यहीं इंतज़ार कर रहा हूँ। और नज़म वाले अभी गाड़ी के अंदर है, बोल रहे हैं कि थोड़ा इंतज़ार करो, अभी थोड़ा लिखा पढ़ी हो रहा होगा शायद, अकामा और गाड़ी का कागज़ वगैरह लिया। देखते हैं क्या होता है, किसका गलती निकलता है। लेकिन मैं तो सामने से अपने लाइन में जा रहा था, पीछे से ये मसरी ने ठोक दिया। अभी फिर भी देखते हैं क्या होता है। मेरा गाड़ी यहाँ पे थोड़ा कचड़ा हुआ था, मैंने अभी साफ़ कर दिया और ये थोड़ा सा दब गया है बस। हम्म ये थोड़ा डैमेज हुआ। और उसके गाड़ी में थोड़ा सा दिखाता हूँ आप सबको। ये रही उसकी गाड़ी, उसने यहाँ से मारा लेकिन कुछ टूटा फूटा नहीं, डैमेज भी नहीं हुआ, थोड़ा कचड़ा लगा था जो कि अभी साफ़ कर दिया है। तो यही है उसकी गाड़ी जिसने ठोका, हुआ तो कुछ <laughs> नहीं, लेकिन यहाँ का नियम है वो पालन करना पड़ रहा है। बुलाओ नज़म को बुलाओ, उसके बाद में ये करो वो करो, हुआ ज़्यादा कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी टाइम दो घंटा तो हो गया ऑलरेडी। अभी देखते हैं कितना टाइम लगता है। ये रही अपनी धन्नो रानी, आज तो यार कांड करा दिया। फाइनली अभी आ गया हूँ रूम पे, देख सकते हैं पूरा पसीने से भीग गया हूँ, वहीं धूप में खड़ा कर दिया यार। गाड़ी में पानी भी नहीं था पीने के लिए, पूरा प्यास से गला सूख रहा है अभी। अभी फटाफट थोड़ा फ्रेश हो जाता हूँ, उसके बाद में फिर बताता हूँ हुआ क्या था वहाँ पे। अभी फ़िलहाल मैं आया हूँ आसिफ के पास में, यहाँ थोड़ा काम था, यहीं पे आ रहा था। फिर ये तो पनौती है यार आसिफ, आज इस यहीं इसी के पास आ रहा था, रास्ते में Accident हो गया। चलो मैं फ़िलहाल अभी थोड़ा सा हाथ मुँह धो लूँ, पानी उनी पी लूँ, फिर उसके बाद में बताता हूँ हुआ क्या था। अभी मैं थोड़ा सा फ्रेश हो गया हूँ, हाथ मुँह धो के आसिफ के पास, और पानी भी पी लिया आसिफ के पास। थोड़ा खाना भी रखा था आसिफ, वो खाना भी खा लिया, क्योंकि यार अभी तीन बज रहे हैं, मालूम है सुबह दस ही बजे से निकला हूँ, तीन बजे समझ लो ढाई बजे इसके पास पहुँचा हूँ, तो लमसम बीस मिनट के करीब हो गया है इसके पास आए हुए। तो थोड़ा फ्रेश होकर हाँ खाना पीना खा लिया भी इसके पास में, और यहाँ से सामान ले जाना है घर के लिए, तो थोड़ा बाद में अभी थोड़ा आराम करके ले जाऊंगा यार। चार घंटा पूरा इंतज़ार करना पड़ा, दो बार नजमा ले आए, एक बार आया लोकेशन नहीं मिला, थोड़ा सा हम लोग साइड में गाड़ी आगे बढ़ा कर लगाएं तो वो ढूंढ कर फिर वापस चले गए। फिर दोबारा मैसेज करना पड़ा, दोबारा फ़ोन करना पड़ा, दोबारा लोकेशन भेजना पड़ा, फिर एक डेढ़ घंटे बाद में वो आया। तो स्टार्टिंग में हुआ क्या, मैं मजरे के लिए दरिया के लिए निकला था। उसके बाद में वही मलिक अब्दुल्ला कुबरी के नीचे, मलिक फ़हद कुबरी के नीचे मैं राइट साइड से जा रहा था, पीछे से मसरी ड्राइवर फोर्ड लेके हल्का सा टच किया, बस ज़्यादा नहीं, हल्का सा टच किया। तो मैं सोचा कुछ खास नहीं हुआ, बस फटाफट यार और रुक कर फोटो वोटो खींचने लगा। मैं बोला पीछे से मारा भी है और फोटो भी खींच रहा है, तो मैं भी यार फोटो वोटो उसके गाड़ी का लिया, खींच कर भेज उस दिया। उसके बाद में एक घंटे के बाद में जब उसने अपना थोड़ा सा टिश्यू पेपर से साफ़ किया तो क्या पता चला सिर्फ मिट्टी लगा हुआ है। और मेरा भी साफ़ किया तो वो भी लगा कि मिट्टी, ना कोई खरोच है, ना थोड़ा सा दबा है, ना कुछ नहीं हुआ गाड़ी में। तो उसने बोला मसरी ने कि मतलब रहने दो, क्या बुलाते हैं, जाने दो, अभी कुछ नहीं हुआ ना आपके गाड़ी में ना फिर मेरे गाड़ी में। तो मैं बोला अभी तो बात हो गया नजम वाले से, अभी क्या करें, अभी मैं अगर जो बोल दूंगा हाँ चलो जाने दो, फिर कपिल से भी बात हो चुका है, उसने भी बात कर लिया नजम वाले से, तो मेरे ऊपर भड़केगा। तो मैंने उसको बोला कि भाई मेरे कपिल से बात कर लो, बोलता ओके, तो फिर कोई मुश्किल नहीं है। तो बात किया, बोलता नहीं अभी जब वो बात हो गया तो फिर अब <clears throat> नजम वाले आएंगे, जो होगा तो होगा। तो फिर एक बार लोकेशन भेजा तो थोड़ा सा गाड़ी हम लोग आगे बढ़ाएं थोड़ा साइड में करने के लिए, तो वो ढूंढ के चला गया। फिर दोबारा वही काम करना पड़ा, फिर आया तो वही लिखा पढ़ी करके चला गया। उसके बाद में थोड़ा बोला कि मतलब बाद में और रिपोर्ट आएगा, अब देखो कौन सा रिपोर्ट आता है, क्या किसका गलती निकलता है। मैं तो बोल रहा हूँ कि मैं तो अपने लाइन में था, वो पीछे से आके धक्का मारा, और वो बोल रहा है, उसके कहने का मतलब है कि मैं राइट से लेफ्ट जा रहा था, इसके लिए उसने टच किया। अब देखते हैं क्या होता है, और रिपोर्ट आने के बाद ही मालूम पड़ेगा। तो यही है Accident की आज की कहानी। और ये है अपना आसिफ, आसिफ के पास ही आ रहा था।
हाय दोस्तों, इसलिए बोलते हैं गाड़ी आराम से चलाया करो, ठीक है। घर में रड़ुए रड़ुए रही है।
<laughs> अच्छा,
हाँ तब का।
तो ये है आसिफ, देख लो क्या बोल रहा है अभी।
हाँ का बोले तो कोनो गलत कहा थे क्या? मैं रड़ुए रड़ुआ नहीं रही जी। हम्म।
अरे तब कुछ हो ही तब तो।
अरे तब जब लड़ी तब बची आदमी, कोनो गारंटी है कि लड़ा कोनो गारंटी वो बची जी।
हम्म
हम्म। आई हमार सीमा सही करा यार तुम।
तो देखो आप लोग ने तो सुना मेरा आसिफ दोस्त क्या बोल रहा है। तो भाई लोग थोड़ा संभाल के आप ड्राइवरिंग में, यहाँ सऊदी अरब में हाउस ड्राइवर में हो या कंपनी में, जहाँ भी हो ड्राइवर का काम करते हो, तो थोड़ा संभाल के गाड़ी चलाया कीजिए, क्योंकि यहाँ जब Accident, मेरा तो थोड़ा हल्का सा बस टच किया, वही बात है जैसे कि बताया, थोड़ा सा खरोच ही आया था, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ था। लेकिन ड्राइवर भाई लोग थोड़ा संभाल के गाड़ी चलाया कीजिए, चाहे पाँच मिनट या दस मिनट लेट ही क्यों ना पहुँचो आप, लेकिन आराम से पहुँचो और सेफ्टी के साथ पहुँचो, क्योंकि यार घर भी तो जाना है कि नहीं, घर में फैमिली लोग इंतज़ार कर रहे हैं भाई। तो ऐसा निडर होके गाड़ी मत चलाना है, आराम से दस मिनट लेट पहुंचो, सेफ पहुंचो, वही सही है। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ।